Hello friends, मेरा नाम दिव्या है और मेरे चानल में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही बेसिक एक्टिविटीज बताऊंगी जो आप बच्चों के साथ लोगडाउन में घर के अंदर कर सकते हैं इन आक्टिविटीज के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा समान नहीं चाहिए आप बेसिक समान के साथ भी इन आक्टिविटीज को कर सकते हैं और I'm sure ये activities आपके बच्चे को घंटों नहीं तो कम से कम कुछ मिंटों के लिए तो जरूर entertain रखेंगी तो चलिए start करते हैं पहली activity के लिए तो पहली activity करने के लिए आपको एक box चाहिए कोई भी box जैसे मिठाई का डबबा पढ़ा हो घर में या किसी भी type का box पढ़ा हो आपका उस box के उल्टी side पे आपको दस पारा छेद करते हैं और साथ में यूज करनी है ear birds तो अब आप बच्चे को कहिए यह ear birds को एक एक छेद के अंदर डालता रहें और इस activity को करने में बच्चों को बड़ा मजा आता है मेरे बच्चे ने तो इसको एको लेवल उपर कर लिया वो डालने के बाद उनको निकालता भी खुद है और फिर से complete करने के बाद खुश भ वेरी गूट बालो बालो वेरी गूट Müेरी गूट तो देखा आपने इन सब activities को बच्चों के साथ करने के बहुत फायदे होते हैं एक तो बच्चों का hand और eye coordination इंप्रूब होता है उनका concentration और focus level इंप्रूब होता है और एक sense of achievement होता है जैसे ही वो फटाक से एक टास्क पूरा करते हैं और उनने बहुत खुशी होती है तो kind of sense of achievement होता है और उनका confidence level इंप्रूब होता है तो चलिए चलते हैं next activity की तरफ next activity करने के लिए आपको एक टोकरी में पानी लेना है और इस पानी के अंदर 10-12 बच्चों के ट्वाइस डाल दीजिए कोई भी ट्वाइस डाल सकते हैं आप छोटे-छोटे जो होएंगे और साथ में एक छाननी चाहिए और बच्चे को बोलिए कि इन पानी से यह ट्वाइस को बहार निका लिए वाटर एक्टिविटीज में वैसे ही बच्चों को बड़े मज़े आते हैं और वो इतना खुश हो के उससे निकालेगा उससे ऐसा लगेगा कि जैसे वो फिशिंग कर रहा है और बड़ा मज़ा आएगा देखिए खब आएगा कि अट्यूज़ यह वर को। यह वाटर पादेगा वाटर वाटर के वाटर कीए वाटर कीए इन एली से वाटर कीए आप इन एक्टिविटिस को अपने बच्चों के साथ जरूर ट्राइ केजिए और मुझे बताईएगी कैसा रहा वीडियो को लाइक केजिए अगर आपको पसंद आई हो तो